हेलो टू स्क्रीन के उस तरफ बैठे हुए युवक, आपको मुझे पता है इस समय बहुत ठंड लग रही है या फिर सुबह और शाम को आपको ठंड लग रही थी, इसीलिए आपने ये वीडियो के टाइटल और थंबनेल को देखते ही इस वीडियो को ओपन कर लिया है और आप पहुंच चुके हैं इस वीडियो में जिसमें कि हम रिव्यू, अनबॉक्सिंग और सब कुछ बताने वाले हैं एक room heater के बारे में। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तनयराज सिंह चौहान और आप मुझे देख रहे हैं टेकी तनय के इस यूट्यूब चैनल पे, जहां पे मिलती है आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई अपडेट्स, कोई भी मोबाइल एंड पीसी के टिप्स एंड ट्रिक्स एंड और भी बहुत सारी technical information. So to stay updated with the latest technical trends, just subscribe to Techie Tanay, press the bell icon so that you never miss an update. तो let's jump on to direct unboxing of this product. ये आज का हमारा साथी रहने वाला है इस पूरे वीडियो में, और अगर आपको ये वीडियो या फिर ये प्रोडक्ट पसंद आता है तो ये आपका भी साथी बन सकता है इस साल, इन पूरी सर्दियों में, पूरी विंटर सीजन ये आपका साथी बन के रहने वाला है। तो चलिए प्रोडक्ट की सबसे पहले कर लेते हैं अनबॉक्सिंग और इसके अंदर क्या-क्या निकलता है वो चीज़ें हम डिस्कस कर लेते हैं एंड उसके बाद में हम बात करेंगे इसके प्रॉस कॉन्स के बारे में। तो ये हमारा डब्बा है, इसको हम टॉप से यहाँ से ओपन करेंगे एंड यहाँ पे एक बिल निकल के आता है। ये यूज़र मैनुअल आती है या फिर वारंटी कार्ड की तरह भी इसको ट्रीट करते हैं। तो ये आपको रखना है, संभाल के रखना है। इस मॉडल का नाम है ORPAT का OEH 1220। तो यहाँ पे ये आपकी मेन यूनिट है, ये इस तरीके से रहता है और ये इसका 5 पिन पावर सॉकेट में ही काम आने वाला है, यानी कि आपको 16 एम्पियर का जो होता है आपका पावर आउटपुट, वहाँ पे ही इसको प्ले, प्लेस करना होगा। यहाँ पे लिखा हुआ है 16 एम्पियर एंड 250 वोल्ट। तो इसको आपको प्रॉपर उसमें जो पावर प्लग होता है उसमें प्लग इन करना पड़ेगा, नहीं तो शॉर्ट सर्किट या ऐसी कुछ लोडिंग की कैपेसिटी की वजह से कुछ आपको प्रॉब्लम्स आ सकती है। तो आपको इसको चलाने के लिए इस तरीके का पावर कॉर्ड यूज़ लेना पड़ेगा। यहाँ पे आपको पावर जो वाला बोर्ड है वो ही काम में आएगा। और ये ऑन कर दिया मैंने, तो अब आप इसकी आवाज़ को सुन सकते हैं, फील कर सकते हैं। This is working right now. तो इसमें, इस फ़ैन में, इस blower में आपको 3 ऑपरेशन मोड्स मिलते हैं। मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ एक एक करके सारा।
It is very simple, simple to operate. यहाँ पे आप इसमें मार्किंग्स देख सकते हैं। यहाँ पे ये इसका, इसका मतलब है off and this is the marking of fan. और यहाँ पे आपको फर्स्ट लेवल का हीट होता है और यहाँ पे आपको सेकंड लेवल का हीट होता है। तो अब तो अभी आप देखना, जैसे ही मैं इसको ऑन करूँगा ये blower स्टार्ट हो जाएगा, ये फ़ैन स्टार्ट हो चुका है। अभी ये फ़ैन मोड पे है तो आपका इसमें हीटिंग नहीं हो रही है, सिर्फ ठंडी हवा आ रही है। मैंने इसको फर्स्ट इस पे किया तो जैसे ही मैंने फर्स्ट पे किया इसके सामने से ठंडी की जगह गर्म हवा आने लगी है। और जैसे ही मैं इसको सेकंड पे करूँगा तो इससे काफ़ी ज़्यादा गर्म हवा आने लगी है। वो 2000 वाटेज पे अब रन करने लगा है and this is at 1000 wattage. तो यहाँ पे फर्स्ट मोड है, यहाँ पे सेकंड मोड है और उससे पहले आपका ये फ़ैन चलता रहेगा, यानी कि आप टेबल फ़ैन की तरह यूज़ ले सकते हैं इसको। एंड दिस इज़ ऑफ. तो ये था आपका अनबॉक्सिंग का पार्ट और ये प्रोडक्ट आपने अनबॉक्स होते हुए देख लिया है। तो अब मैं आपको बताना चाहता हूँ इसके कुछ, इस छोटू के कुछ खास बातें और कुछ ड्रॉबैक्स के बारे में। तो सबसे पहले प्रॉस पॉइंट्स की बात कर लेते हैं, जो इसके पॉजिटिव पॉइंट्स है उसकी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट इसका यह है कि इसमें दो स्पीड रेगुलेशंस दे रखी है, जिससे कि आपको टेम्परेचर कंट्रोल करने का ऑप्शन प्रोवाइड होता है। ये इसके टॉप पे दे रखी है। सेकंड जो इसका अच्छा पॉइंट है वो ये है कि इसकी जो हीटिंग कैपेसिटी है वो कूलिंग कैपेसिटी में भी काम कर सकती है, यानी कि आप इसको समर सीज़न में भी, जो आपकी गर्मियों का सीज़न है उसमें टेबल फ़ैन की तरह इसको यूज़ ले सकते हैं। जो टेबल फैंस होते हैं वो ठंडा नहीं करते हैं, बेशक एसी नहीं है, लेकिन एक हवा का फ्लो मेंटेन करने के लिए वो यूज़ लेते हैं और यही काम ये हीटर आपके लिए करेगा इन समर सीजन्स। तो ये एक टू इन वन हो गया, विंटर में हीटर हो जाएगा और समर में टेबल फैन की तरह काम आने वाला है। थर्ड इसका जो इंपॉर्टेंट फीचर है वो है इसकी रूम का जो हीटिंग कैपेसिटी है, तो ये 250 स्क्वायर फीट के रूम को हीट कर सकता है, यानी कि 25 बाई 10 की इवन आपकी बहुत बड़ी जो आपका लॉबी या लिविंग एरिया जो होता है वो भी हो जाएगा। और छोटे से छोटा रूम तो बहुत जल्दी ये अपने जो सेगमेंट में कॉम्पिटिटर्स है उसमें काफ़ी हद तक ये सबको पीछे रखता है। उषा का एक और मॉडल आता है, वो थोड़ा सा इसका कंपटीशन अच्छा है, बाकी ये ऑलमोस्ट बाकी सबसे अच्छा कर रहा है। तो ये तीन इसके खास मेजर प्लस पॉइंट्स थे। अब इसके कॉन पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं जो इसके नेगेटिव पॉइंट्स है। First and foremost negative point है इसका कि ये जो बॉडी है इसकी, ये हल्की बिल्ड क्वालिटी की लगती है, ये थोड़ी सी क्लिम्सी फ्लम्सी टाइप की लगती है, जो कि थोड़ा सा प्रीमियम लुक जो है इसका उसको छीन लेती है।
तो इसका जो सेकंड ड्रॉबैक है, जो कम पसंद आता है लोगों को फीचर, वो है इसका ये जो एंगल एडजस्टमेंट का यहाँ पे कुछ भी नहीं दे रखा है। ये इसी, इसी एंगल पे आपको मुंह रखना पड़ेगा इसका, और उसके अलावा कोई भी इसमें ऑप्शंस नहीं है। तो ये एक ड्रॉबैक है इसका कि एडजस्टमेंट नहीं हो सकती है इसकी आपके फेस या फिर आपकी बॉडी या फिर आपका जो भी हीटिंग एलिमेंट है और एरिया है उसके अकॉर्डिंग इसको सेट नहीं कर सकते हैं। थर्ड और काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी बड़ा ड्रॉबैक जो है वो है इसका जो ह्यूमिडिफिकेशन है या डीह्यूमिडिफिकेशन जो आप कह सकते हैं। आपको रूखी सूखी त्वचा की बहुत प्रॉब्लम आने वाली है। ऑक्सीजन लेवल्स को ये काफ़ी हद तक गिरा देगा, बहुत गिरा देगा, बहुत इफेक्ट करता है। आप इसको एक या दो घंटे से ज़्यादा या फिर पूरी रात पर ऐसा नहीं हो सकता कि आपने इसको चला दिया और रात को आराम से सो सकते हैं, नहीं, आपके रूम के ऑक्सीजन लेवल्स कम हो जाएंगे, आपको सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। अगर, अगर रूम बंद है तो आपको सफोकेशन की वजह से कई केसेस में आप फेंट भी हो सकते हैं, बेहोशी भी हो सकती है आपको। तो ये आपकी रिस्क पे है, क्योंकि ये सस्ता प्रोडक्ट है। इसको आपको जैसे ही आप सोने से पहले इसको याद रख के बंद करना है, बिल्कुल चालू नहीं छोड़ना है। और इसके ये, ये एक मेजर ड्रॉबैक है, ये आपको हैंडल करना होगा। अगर आपको सस्ता प्रोडक्ट रखना है तो आपको ये चीज़ हैंडल करने के लिए तैयार रहना पड़ेगा कि आपके ऑक्सीजन लेवल्स, अब उसको कैसे मेंटेन करना है, उसके लिए एक सोल्यूशन है। जैसे एसी का टपकता हुआ पानी जो एसी निकालता है वो बाहर फेंकता है और बाहर आप एक बाल्टी रखते हैं, उसी तरीके से रूम के अंदर एक पानी की बाल्टी रखिए ताकि ह्यूमिडिफिकेशन बना रहे। जो ऑक्सीजन लेवल है, जो ह्यूमिडिफिकेशन है, जो ड्राइनेस से बचाता है, वो आपका प्रोसेस साथ के साथ चलता रहे और आपको डिस्कम्फर्ट की फीलिंग ना आए। और इसका फोर्थ जो इतना इंपॉर्टेंस नहीं रखता है, आपको ऑब्वियसली पता होना चाहिए क्योंकि ये एक Fan Heater है, blower है, इसमें फ़ैन चलता है। तो जब आप इसको हायर स्पीड रेंज या फिर वोल्टेज पे, वोल्टेज पे इसको रन करेंगे तो ये इसका फ़ैन थोड़ा ज़्यादा आवाज़ करता है, जो कि एक चिंता का विषय नहीं हो सकता। लेकिन हाँ ठीक है, अगर आपको साइलेंस पसंद है, आप अगर कुछ बहुत ही ऐसा काम कर रहे हैं, वीडियोस रिकॉर्ड करने वगैरह जैसा काम कर रहे हैं, तो आपको ये डिस्टर्ब करेगा, इसका फ़ैन थोड़ी सी ज़्यादा आवाज़ करता है। तो that was it. यहाँ पे आपको इसके फीचर्स भी मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं और इसका जो ड्रॉबैक्स है, जो प्रॉस एंड कॉन्स दोनों हैं, वो मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं। तो अगर ये प्रोडक्ट आपको लेना है तो बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और अगर नहीं लेना तो इससे अच्छे अच्छे रिकमेंडेशंस के लिए कमेंट करें ताकि हम आपको बता सकें, क्योंकि यहाँ पे मैं बता नहीं सकता। ये, ये वीडियो आज से पाँच साल बाद में भी इसी प्लेटफॉर्म पे रहने वाला है और इसी तरीके से रहने वाला है, लेकिन हो सकता है पाँच साल बाद में इसी प्राइस रेंज में एक अच्छा प्रोडक्ट भी आ जाए। प्राइस से याद आया, मैंने इसका प्राइस डिस्क्लोज नहीं किया अभी तक, सॉरी।
मैं ऐसा करता नहीं हूँ, आमतौर पे लोग लास्ट तक ले जाते हैं प्राइस को, मैं मैं शुरू में बता दिया करता हूँ, लेकिन अगर आपको अभी तक पता नहीं चला इसका प्राइस तो ये 1149 रुपीज़ में मुझे मिला है। मुझे, मैंने अमेज़न से इसको बाय किया है। Buying link as I told you description box में आपको ईजिली मिल जाएगा। सो, ये रिव्यू के बारे में आज के लिए बस इतना ही था। और गीज़र हीटर वगैरह सबके रिव्यूज़ हमारे चैनल्स पे लाइव हैं। अगर आपको सर्दी विंटर सीज़न से रिलेटेड कोई भी चीज़ का अगर रिव्यू या फिर आपको सिर्फ राय चाहिए, मैं इतना सारा एक्सप्लेन ना करूं, सिर्फ आपको एक सेंटेंस में जवाब दे दूं, अगर आपको वैसा चाहिए तो वो भी आपके डिमांड पे एक वीडियो बना देंगे, या फिर आपको सिर्फ कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है और मैं कमेंट का रिप्लाई अभी तक दे रहा हूँ, हर कमेंट का रिप्लाई दे रहा हूँ। So that is it about today's video. तो सर्दियों का मौसम आराम से निकालिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद अ बेटर टॉपिक। तब तक के लिए take care, bye bye, and this is Tanera Singh Chauhan signing off.